नमस्ते दोस्तों तो एक बार फिर से लेकर के आ चुके हैं आप लोग के लिए एक और शानदार कार, जिस गाड़ी का नाम तो आपको बेशक पता ही होगा। जिनको नहीं पता उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैं भाई आपको नाम बता देता हूँ। गाड़ी का नाम है टाटा Nano Electric. जी हाँ, इलेक्ट्रिक वेरिएंट लेकर के आया हूँ। जैसा कि आप लोग का कमेंट्स आ रहा था इलेक्ट्रिक चाहिए था, तो भाई लो इलेक्ट्रिक लाया हूँ। काफ़ी शानदार कंडीशन में गाड़ी मिल जाता है। फीचर्स के बारे में बताऊँ तो फीचर्स आपको एक से एक देखने को मिल जाता है इस गाड़ी के अंदर, जो कि अभी मैं आपको बताने भी वाला हूँ। साथ ही साथ ये जो गाड़ी है आपका एक चार्ज पे कितना किलोमीटर चल जाता है और क्या क्या आपको नीड पड़ने वाला है इस गाड़ी को लेने में, डॉक्यूमेंट्स में सारा कुछ डिटेल आज के इस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले तो गाड़ी का ओवरव्यू से बात कर लेते हैं। तो आगे मैं आपको बताऊं तो आगे में इसमें नॉर्मल सा जो हाइलोजन हेडलाइट होता है वो आपको इस गाड़ी के अंदर मिल जाता है। इसमें कोई भी आपको प्रोजेक्टर हेडलाइट देखने को नहीं मिलता। साथ ही में बीच में आपको नियो के बैजिंग देखने को मिलेगी। अब नियो के बैजिंग क्यों है, टाटा के बैजिंग क्यों नहीं है, इसके बारे में मैं आपको वीडियो का एंड में बता दूंगा। साथ ही साथ इस गाड़ी के अंदर आपको फॉग लैम्प भी देखने को मिल जाते हैं दोस्तों। नीचे में फॉग लैम्प आपको लगी हुई मिल जाएगी। और गाड़ी के जो नंबर प्लेट है आपको ग्रीन कलर के देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि ईवी गाड़ी है इलेक्ट्रिक, और इलेक्ट्रिक जितनी भी गाड़ी है दोस्तों सारी की आपको ग्रीन कलर की नंबर प्लेट देखने को मिलने वाली है। और हेडलाइट्स में इसका जो साइड इंडिकेटर होता है वो भी आपको मिल जाएगा। साथ में आपको फ्रंट में एक छोटा सा वाइपर्स देखने को मिल जाएगा, जो कि सिंगल वाइपर और छत के ऊपर आपको एक सिंगल एंटीना देखने को मिलने वाला है। वहीं बात कर ली जाए साइड लुक की, तो साइड लुक भी काफ़ी कमाल का इस गाड़ी का आपको मिल जाता है। ओ आर वी एम के बारे में बताऊँ तो ओ आर वी एम नॉर्मल जो बेसिक्स आता है गाड़ी के अंदर वही आपको मिलने वाला है दोस्तों। कोई भी ऑटो फोल्डेबल या फिर आपका इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल ओ आर वी एम होता है, ये सब आपको इसमें देखने को नहीं मिलेगा। नॉर्मल बेसिक सा जो होता है वही आपको मिलने वाला है। साथ ही साथ दोस्तों इसमें आपको सेंटर लॉकिंग एक देखने को मिल जाती है। साइड इंडिकेटर जो होता है फेंडर के ऊपर आपको देखने को मिल जाता है। टायर्स के बारे में बताऊं तो गाड़ी का टायर कंडीशन दोस्तों सेवेंटी टू एटी परसेंट के आसपास आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आप सेकंड हैंड लेते हैं तो वैसे तो हमारे पास सेकंड हैंड और ब्रांड न्यू दोनों के दोनों अवेलेबल है, सो आप दोनों में से कोई भी बाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर आप सेकंड हैंड लेते हैं तो उसमें दोस्तों सेवेंटी टू एटी परसेंट के आसपास आपको टायर की लाइफ देखने को मिल जाएगी। और एलोएस के बारे में बताऊं तो सेकंड हैंड वाले में दोस्तों आपको एलोए लगा हुआ मिल जाता है। वहीं अगर आप फर्स्ट हैंड लेते हैं तो फर्स्ट हैंड में आपको एलोएस लगा हुआ देखने को नहीं मिलेगा। उसमें नॉर्मल जो स्टील का होता है व्हील वही आपको मिलेगा। बारह इंचेस का इसमें आपको व्हील साइज़ देखने को मिल जाता है। काफ़ी कमाल का इसमें आपको टायर का साइज़ भी देखने को मिल जाता है। काफ़ी छोटी सी गाड़ी है, काफ़ी छोटा टायर भी है, सो ज़्यादा तो दिक्कत नहीं होता। एसेसरीज जो बताऊँ तो गाड़ी के अंदर आपको सन वाइजर जो होता है आपको लगा हुआ देखने को मिलने वाला है। और डोर के ऊपर आपको क्रोम की फिनिशिंग देखने को मिल जाएगी, जो कि एक आफ्टर मार्केट होती है, जो कि भाई ने करवा रखा है। अगर आप न्यू वाला लेते हो तो न्यू में आपको ये सब कुछ भी करा हुआ नहीं मिलेगा। साथ ही साथ पीछे से बताऊँ तो पीछे से भी काफ़ी कमाल का इस गाड़ी के अंदर आपको लुक दोस्तों देखने को मिल जाता है। सबसे पहले तो आपको जो नैनो का पेट्रोल वेरिएंट हुआ करता था उसमें पीछे का बूट ओपन करने का फीचर्स नहीं मिलता था, लेकिन इसमें आपको ऐसा कोई सीन नहीं है। इसमें आपको बूट ओपन करने का फीचर्स मिल जाता है, आप आराम से पीछे से बूट ओपन कर सकते हैं। और बूट में थोड़ा बहुत नहीं दोस्तों, बहुत ज़्यादा आपको स्पेस भी मिल जाता है। साथ ही साथ पीछे में भी आपको नियो की बैजिंग मिल जाएगी। और टेल लाइट्स की बात करें तो गाड़ी का टेल लाइट्स नॉर्मल जो आता है बल्ब वाला वही मिलता है, कोई भी इसमें आपको एलईडी टेल लाइट देखने को नहीं मिलने वाला है। हालांकि आप चाहें तो आफ्टर मार्केट इंस्टॉल करवा सकते हैं, आपको ऊपर डिपेंड करता है। साथ ही साथ पीछे में आपको कोई भी रिफ्लेक्टर गाड़ी के अंदर नहीं मिलता है दोस्तों।
और स्टॉप लाइट एक छोटा सा आपको देखने को मिल जाएगा। और इंजन की बात करें तो गाड़ी का जो इंजन है वो आपको पीछे में ही देखने को मिल जाता है और इंजन बिल्कुल साइलेंट है, जैसा कि पेट्रोल में कंप्लेन कुछ आई थी कि इंजन पीछे होने के कारण से कैबिन में नॉइस आता था, बट ऐसा कोई इसमें सीन देखने को नहीं मिलेगा दोस्तों, क्योंकि इलेक्ट्रिक गाड़ी और इंजन बहुत ज़्यादा साइलेंट है। सो इंजन इस सब के मामले में आपको कोई भी परेशानी नहीं होने वाली है। साथ ही साथ मैं आपको इस गाड़ी के इंटीरियर के बारे में बताऊं तो इंटीरियर काफ़ी कमाल का आपको देखने को मिल जाता है, नो डाउट। सबसे पहले तो दोस्तों आपको ड्यूल टोन कलर के साथ इस गाड़ी का आपको डैशबोर्ड मिल जाएगा, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम वाला फील आता है। तो काफ़ी कमाल का आपको इसमें दोस्तों देखने को मिल जाएगा डैशबोर्ड। और फ्रंट में आपको दो स्पीकर्स देखने को मिल जाएंगे जो कि डैशबोर्ड के ऊपर लगी है। काफ़ी कमाल के उसमें आपको म्यूजिक भी मिल जाती है। और इतना ही नहीं दोस्तों, दो स्पीकर्स तो आपको आगे में मिल ही जाती है। साथ ही साथ इस गाड़ी के अंदर आपको फ्रंट में दो ग्लव बॉक्स भी मिल जाते हैं, जिसमें काफ़ी ज़्यादा स्पेस मिल जाएगा। और दो स्पीकर गाड़ी के पीछे में मिल जाएंगे, यानी कि जो बूट है उसके ऊपर एस्ट्रे है उसके ऊपर आपको दो स्पीकर्स मिल जाएगा। कुल मिला के गाड़ी के अंदर आपको चार स्पीकर मिल जाएगा। डोर के ऊपर आपको एक भी स्पीकर का फीचर्स देखने को नहीं मिलता और बॉटल होल्डर भी दोस्तों डोर पर नहीं दिया गया। साथ ही साथ चारों के चारों जो विंडोज़ हैं आपको नॉर्मल मैनुअल वाले जो मिरर होते हैं वही आपको मिलते हैं। कोई भी ऑटो फोल्डेबल या फिर जो आपका हो गया ना पावर बटन, वो सब आपको फीचर्स देखने को नहीं मिलने वाला है। और एसी के बारे में बताऊं तो फ्रंट में गाड़ी के अंदर आपको चार एसी वेंट देखने को मिलते हैं, जो कि काफ़ी कमाल के वर्किंग है दोस्तों। पीछे में वही बात करें तो पीछे में आपको एक भी एसी वेंट देखने को नहीं मिलेंगे। और एसी जो है वो आपको विथ हीटर के साथ मिल जाते हैं, सो एसी के आप भरपूर मज़े उठा सकते हैं, फिर चाहे ठंडी हो या फिर गर्मी, दोनों में आप भरपूर मज़े ले सकते हैं एसी का। इतना ही नहीं, गाड़ी का जो मीटर है दोस्तों, स्पीडोमीटर, वो आपको डिजिटली देखने को मिल जाएगा। डिजिटल स्पीडोमीटर गाड़ी के अंदर लगाई गई है, पहले की तरह नैनो की तरह नहीं कि मैनुअल आपको मिलने वाला है। और एसी के जो कंट्रोल्स हैं आपको मैनुअली ही देखने को मिलता है, कोई इसमें आपको ऑटोमेटिक एसी नहीं मिलेगा। म्यूजिक सिस्टम की बात करें तो सेवन इंचेस का T F T touch screen display वाला इस गाड़ी के अंदर आपको म्यूजिक सिस्टम मिल जाता है, जो कि काफ़ी कमाल का वर्किंग है दोस्तों। और बैक कैमरा पार्किंग सेंसर भी इस गाड़ी के अंदर आपको लगी हुई मिल जाती है। वहीं गियर की बात करें तो गियर आपको जो ऑटोमेटिक होता है वही आपको देखने को मिलेगा, इसमें कोई भी मैनुअल गियर आपको अवेलेबल नहीं मिलता है इलेक्ट्रिक में। अगर आप इलेक्ट्रिक लेने जाते हैं तो आपको ऑटोमेटिक में ही लेना पड़ेगा, क्योंकि सिंगल ऑप्शन आपके पास सिर्फ और सिर्फ यही होता है। और गियर काफ़ी शानदार मिल जाता है। ऊपर में आपको लेदर की फिनिशिंग मिल जाएगी और नीचे में आपको क्रोम की फिनिशिंग मिल जाएगी, जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है। और सीट के बारे में बताऊँ तो सीट काफ़ी कमाल का आपको मिल जाता है दोस्तों, काफ़ी कंफर्टेबल इस गाड़ी का आपको सीट मिल जाता है। सीट के मामले में नो डाउट काफ़ी ज़बरदस्त इस गाड़ी का आपको सीट मिलने वाला है। और पीछे से बात करें तो पीछे में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपको स्पेस मिल जाएगा, फिर चाहे वो लेग रूम हो या फिर हेड रूम, काफ़ी अच्छा मिल जाता है। चलिए बात कर लेते हैं इंजन के स्पेसिफिक्स के बारे में। तो दोस्तों मैक्सिमम पावर की बात करें तो इस गाड़ी के अंदर आपको मैक्सिमम पावर सत्ताईस बी एच पी का देखने को मिल जाएगा, जो कि गाड़ी के हिसाब से बिल्कुल ओके है। साथ ही साथ मैक्सिमम टॉर्क की बात करें तो अड़सठ एन एम का इस गाड़ी के अंदर आपको टॉर्क मिल जाएगा। साथ ही साथ बात करें इस गाड़ी का मोटर के बारे में, कौन सा मोटर लगा है, तो दोस्तों इसमें आपको इंडक्शन मोटर देखने को मिल जाता है। वहीं बैटरी कैपेसिटी की बात करें तो सत्रह के डब्ल्यू एच का इसमें आपको बैटरी मिल जाता है। और बैटरी बैटरी टाइप के बारे में बताऊँ तो लिथियम आयन का आपको इसमें बैटरी मिलने वाला है। वहीं बैटरी वोल्टेज की बात कर लें तो अड़तालीस वोल्ट का इसमें आपको बैटरी वोल्ट देखने को मिल जाता है। वहीं ड्राइवर लेआउट के बारे में बता दूं तो दोस्तों इस गाड़ी के अंदर आपको driver layout rear wheel drive देखने को मिल जाता है और लगभग नॉर्मल हर एक गाड़ी रियल व्हील ड्राइव ही आती है। और गियर तो ऑटोमेटिक मिल जाएगा, जो कि बता ही दिया था।
ज़ीरो टू फोर्टी सेकेंड का स्पीड दोस्तों ये जो गाड़ी है सिर्फ और सिर्फ 5.8 सेकेंड में तय कर लेती है। तो ये काफ़ी कमाल का आपको देखने को मिल जाता है। सिर्फ और सिर्फ 5.8 सेकंड में समझिए जीरो टू फोर्टी स्पीड आराम से पकड़ लेती है गाड़ी। अब बारी आती है दोस्तों क्लेम की, कंपनी कितना क्लेम करती है इस गाड़ी का किलोमीटर को लेकर के, एक चार्ज में जो गाड़ी है कितना किलोमीटर चल सकती है। तो दोस्तों एक बार अगर आप इस गाड़ी को चार्ज कर देते हैं तो ये गाड़ी एक चार्ज में 140 किलोमीटर एकदम आराम से चली जाती है बिना कोई परेशानी के। तो एक चार्ज करिए और 140 किलोमीटर गाड़ी को आराम से चलाइए। तो चलिए अभी हम बात कर लेते हैं कौन से मॉडल गाड़ी है, क्या है क्या नहीं है। तो टाटा नैनो दोस्तों आप देख रहे हैं इलेक्ट्रिक 2021 मॉडल गाड़ी है। अगर आप सेकंड हैंड लेते हैं तो आपको 21 में मिलेगी, अगर आप ब्रांड न्यू लेना चाहते हैं तब तो आपको 23 मॉडल 24 मॉडल में मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। इलेक्ट्रिक गाड़ी किलोमीटर की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ दोस्तों चौदह हज़ार किलोमीटर गाड़ी चली है जो कि सेकंड हैंड में सेल हो रही है। अगर आप ब्रांड न्यू लेते हैं तब तो आपको बिल्कुल जीरो में मिलने वाला है, और मतलब जीरो किलोमीटर चला हुआ मिलने वाला है। गियर बॉक्स आपको ऑटोमेटिक मिल जाएगा। फर्स्ट ऑनर गाड़ी आप लेंगे तो बन जाएंगे सेकंड ऑनर, और अगर आप न्यू लेते हैं तो न्यू का तो कोई ऑनर है ही नहीं, आप खुद ही फर्स्ट ऑनर बनेंगे। और लोकेशन की बात करें तो दिल्ली में अवेलेबल है गाड़ी, मुंबई में अवेलेबल है गाड़ी, बेंगलोर में अवेलेबल है गाड़ी, कोलकाता में भी अवेलेबल है। तो आपको जहाँ से पास पड़े वहाँ से आप गाड़ी को जा कर के ले सकते हैं बिना कोई परेशानी के। और सेकंड हैंड अगर आप लेना चाहते हैं तो दिल्ली में अवेलेबल है, सेकंड हैंड वाला भी आकर के आप ले सकते हैं बिना कोई परेशानी के। चलिए बात कर लेते हैं आगे में नियो क्यों लिखा हुआ था इस गाड़ी के ऊपर। तो दोस्तों इसलिए लिखा हुआ था क्योंकि ये जो टाटा ब्रांड है, मतलब उन्होंने फ्रेंचाइजीज दी है नियो कंपनी को, जो कि इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट करके गाड़ी को बना रही है। तो अगर आपके पास पुरानी वाली नैनो है तो उसको भी आप चाहें कन्वर्ट कराना इलेक्ट्रिक में तो भी करा सकते हैं बिना कोई परेशानी के। ऑनर का कॉन्टैक्ट नंबर डिस्प्ले पर दे दिया गया है। प्राइस के बारे में बताऊँ तो प्राइस दोस्तों इस गाड़ी का अगर आप ब्रांड न्यू लेते हैं तो चार लाख में मिल जाएगा, और अगर आप सेकंड हैंड लेते हैं तो वही तीन लाख तीन पचास के आसपास में आपको गाड़ी आराम से पड़ जाएगी। कॉन्टैक्ट नंबर डिस्प्ले पर है, नंबर पर आप कॉल करके ऑनर से बात करिए, बात करके गाड़ी को पसंद आए तो गाड़ी आप बेशक ले सकते हैं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें।